असलाम अलेकुम वीडियो देखने वालो आपको जुबेर का सलाम वीडियो आज बुद्ध बतारिक 30 नुवंबर 2022 सुभा की मार्किट है कराजी फिशरी और सुभा के साथ बजी का टाइम है आज में पास आडर थे 10 किलो ब्लेक कुंद का था एक हमारे दोस्ते उनका और एक पतल का दाना है और सुर्माई के बच्चे हैं और बड़ी सुर्माई भी एक है एक दोथर का ये स्कीम 33 से आडर आये था मैं सुभा उठा तो फिशरी के जाने के लिए तो आडर आ चुका था उनलाइन में ये बड़ा फाइदा है और उनकी दो थर भी थी और दो वाइट कुंद के दाने भी लिए पांच किलो गए ये आज सुभा जल्दी परचेसिंग आदे घंटे में ही हो गई फिर मैंने बोका मिल गा वीडियो बनाने का आज बचली डूड़ने में भी काफी द आराज हो जाते हैं कि यार जुबर में हरी वीडियो आप नहीं बना रहे हो तो अब जायरे मुझे खुद को इतनी धेर हो जाती है और फिश्री में रश बढ़ गया है रश बढ़ने की वज़ा से जो है वो वीडियो बनाना मुश्किल हो जाता है और किसी एक मशली भी चीज करनी होती है अ आज मैंने वीडियो बना ली जो हो सका सब की लिए ब्लेक कुन मैंने लिए हमारे दोस्तें आजम टाउन से अबजला मलक अबजलावान और मेरे कुलिक भी रहे हैं हमने एक आफिस में काम भी किया है तो उन्होंने का यार यार ये में ड़िये दस किलो के यह हो गही है तो मचली उठाना मेरे लिए बड़ा मुश्क्किल हो जाता है कटवाना फिर इसको ले िलिए गर पर भर पे बैकेर पर बाइक कारना तो भूस्छाधा मचली होने की वजदा मेरे मुच्किल हो जाती है मेरा रभ वो मेरे दोस्त है तो आज मैंने सुबा ये उनको भिजवा दी और माश्रा डंडा माल मिल गया सुबा में जैसी फिशरी पोजा तो एक बड़ा अच्छा लाट मेरे को नजार आगिया दाना उठा के देखे सारे डंडे दाने थे ये मैंने वीवर्ज उनको 500 रुपे के साब से दिया है इसमें कट वाने का भी खरचा है 20 रुपे का फिर पेकिंग का भी 20 रुपे का खरचा है समझे ना 500 रुपे के साब से डंडा माल दिया वैसे 400 के साब से आपको B-Grid मिल जाएगा जो दाने थोड़े लटके वे होते हैं तो चारसो के साफ़ से मिल जाएंगे ये तक्रीबर दस किलो दूसो ग्राम के दाने थे में हादे ग्यारा दाने थे लगब किलो नूसो ग्राम किलो एक सो दाना शर्ट पड़ा भी था एक सवा किलो का था ये आडर जो है वो सकीम 33 से आये था तो आडर आगया था ये तक्रीमναे सवा 2 तो गयों दाना è दोथर का वाइट दोथर का गारेंटर ये स्कीम 33 में मkten आज भीजवाए है यही मेरे पुराने कलारेंट है यह मने उनको थालजन रूबीस के साफसी दिया ए एक अजार रुपे केजी के साब से और दो दाने उनके वाइट कुंद के भी मेने लिए मैं फाइफ केजी के थे तक्रीबन फॉर पाइट नाइन केजी के दो दाने तो यह उनका आर्डर था यह तो असल बात की तरफ आ जाते हैं अलागे मुझे दो तीन दोस्तों ने मुझे मेसेज किया मेरे पराने जो क्लाइन्ट है उन्होंने का यह जबेर भी आप जो है यह कुरान और सुन्त के जो धोड़ा पूद दरस देते हैं यह छोड़ देना क्योंकि यह हमारे यहां पर बड़े मसले मसायल हैं मतब इक्कलाफात बहुत है अलाकि एक बात अगर आपको कुई ق़रान की हवाला दे के बात करें या कोई सही हधीछ का हवाला दे के बात करें ना पर बात नहीं करनी होती है जब्तिक आप उसको verify ना कर लें आप उसको लेकिन यह कि मुझे काफी लोगों ने कहा गया अच्छी आप सही कर रहे हो यह बहुत बड़ा यह जो काम है दीन को फिलाना दीन की बाते आदूसरों तक पहुचाना यह बहुत बड़ा काम है यह आसान नहीं है इसमें जाहिए आपको थ्रेट भी मिलते हैं आपको मुखाल्फद बहुत होती है ना फिलार वीवर्स मैंने इसको continue करने का कोश्रिश करूँगा continue करूँ ना वीवर्स कहते हैं कि जब बंदा मर जाता है इंतकाल कर जाता है तो उसको जब कबर में दफन कर दिया जाता है तो दो फरिश्टे आते और तीन सवाल करते है अच्छा तीन सवाल के बारे में सब हमारे उम्मत का एजमा है इसमें किसी को इकतलाफ नहीं है क्या तीन सवाल किये जाते है कि आपका रब कौन है आपका पेगंबर कौन है आपका धीन क्या है ना समझे ना इसमें तक्रीम किसी का भी इकतलाब नहीं है उना भी नहीं चाहिए विसे जो बंदा कलमा पढ़के धीन इसलाम में दाखिल हो जाए अब जो भी उसका मामला हो अब अब जो भी है तो अब जाहरे जो नेक होगा जो परेजगार होगा जो नमाजी होगा वो जवाब दे जाएगा कहते हैं कि जो नमाजी होता है वो फरिश्टी उसको उठाते हैं ना तो वो कहते हैं मुझे नमाज के लिए नमाज के लिए जाना है ना फरिष्टि उसको कहते हैं कि बई नमाज का टाइम नहीं अबी सवाल जवाब का टाइम है और गुरान में एक जगा प्राइए कि आप नमाज पांच टाइम पढ़ो खो खसूसन सलाथ वस्ता सलाथ वस्ता के बारे मैं कहते हैं असर की नमाज के लिए का गया है तो वो नमाजी जो होता है उसको लगता है कि असर का टेम हो गया है सूरज समझाना इस तरह होता है कि उसको लगता है कि असर का टेम हो गया है इसलिए असर की बड़ी फजीलत है यह और जब जब जवाब दे जाता है तो फरीश तो उसको मुबारक बात देते है और फिर उसको कहते है यह तुम्हें कहां से पता चला एबन माजा की ठीश है चोता सवाल भी रिलींगा है तू कहता था माँए दुनिया में अमल करता था पुरान पढदा था नमास करता था तो वहां से मुझे सब पता चला झाल झाल